पंद्रह फरवरी की महत्वपूर्ण खबरों को जानने से पहले साप्ताहिक Current affairs देख लेते हैं। छः फरवरी से तेरह फरवरी क्या आपने देखा, उनकी सुर्खियाँ देख लेते हैं एक बार। विस्तृत खबरें उक्त दिनांक की जो परीक्षा खबरें थी और पीडीएफ आपको पहले से ही दे, दे दी जा चुकी है। तो जम्मू कश्मीर एनएसडब्ल्यूएस जो राष्ट्रीय निवेश एकल खिड़की है, उसमें शामिल होने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश बन गया है जम्मू कश्मीर। भारत ने इंग्लैंड को चार विकेट से हराकर, किसको? इंग्लैंड को चार विकेट से हराकर 2022 अंडर 19 विश्व कप खिताब जीत लिया। इस तरह से भारत ने कुल पांचवीं बार यह खिताब जीता। प्रसिद्ध गायिका और भारत रत्न से सम्मानित गायिका लता मंगेशकर का 6 फरवरी 2022 को निधन हो गया। सूरत का अपना बुलेट ट्रेन स्टेशन होगा, जिसे दिसंबर 2024 तक पूरा करने की योजना है। सामाजिक न्याय और अधिकारिता विभाग ने मुस्कान आजीविका और उद्यम के लिए सीमांत व्यक्तियों के लिए समर्थन योजना शुरू की। किसने? सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय ने। इसमें दो उप योजनाएँ भी हैं। 15 से 18 फरवरी के बीच होने जा रहे सिंगापुर एयर शो 2022 में हिस्सा लेने के लिए भारतीय वायुसेना की 44 सदस्यीय टुकड़ी चांगी एयरपोर्ट पहुँची। यहाँ पर भारत तरफ से तेजस हल्के लड़कू लड़ाकू विमान है, ये हिस्सा लेंगे। डेमोक्रेसी इंडेक्स 2021 में नॉर्वे सबसे ऊपर था, भारत एक सौ पैंसठ देशों में छियालीसवें स्थान पे है। तो डेमोक्रेसी इंडेक्स लोकतंत्र सूचकांक में नंबर वन पे नॉर्वे, भारत का छियालीसवां स्थान है एक सौ पैंसठ देशों में। अभिनेता अक्षय कुमार को 7 फरवरी 2022 को उत्तराखंड का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। भारत फरवरी 2022 में कोविड 19 के विरुद्ध डीएनए वैक्सीन लगाने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है। जयपुर में दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम बनने जा रहा है। कहाँ? जयपुर में। पहले सबसे बड़ा कहाँ है विश्व का स्टेडियम? तो भारत में ही है, नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद। दूसरे नंबर पे जो स्टेडियम है वो है आपका मेलबोर्न क्रिकेट स्टेडियम ऑस्ट्रेलिया में। तीसरे नंबर का जो सबसे बड़ा स्टेडियम है वो ये अब जयपुर होगा। एबीजी शिपयार्ड बैंक फ्रॉड, अभी हाल ही में एक बड़ा बैंक घोटाला सामने आया है। केंद्रीय जाँच ब्यूरो ने अपने सबसे बड़े बैंक धोखाधड़ी मामले में एबीजी शिपयार्ड लिमिटेड के खिलाफ मामला दर्ज किया है। उन पर भारतीय स्टेट बैंक के नेतृत्व वाले बैंकों के एक संघ से 22,842 करोड़ रुपए से अधिक की धोखाधड़ी करने का मामला दर्ज किया गया। इसमें प्राइवेट बैंक्स और जो राष्ट्रीयकृत बैंक हैं शामिल कुल 28 बैंकों से इन्होंने कर्ज लिया है। उन पर आईपीसी और भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम के तहत आपराधिक साजिश, आपराधिक विश्वासघात और आधिकारिक पद के दुरुपयोग और धोखाधड़ी के कथित अपराधों का आरोप लगाया गया है। एबीजी शिपयार्ड लिमिटेड को 28 बैंकों और वित्तीय संस्थानों से ऋण सुविधा स्वीकृत की गई थी। इसमें एसबीआई का दो अड़सठ दशमलव पाँच एक करोड़ रुपए का एक्सपोजर था। फॉरेंसिक ऑडिट के अनुसार 2012 से 17 के बीच आरोपियों ने एक साथ मिलीभगत की और अवैध गतिविधियों जैसे कि हेराफेरी, धन का डायवर्जन और आपराधिक विश्वास का उल्लंघन किया। एबीजी शिपयार्ड लिमिटेड, इसके बारे में बात करें तो एबीजी मुंबई की जहाज निर्माण कंपनी है। इस कंपनी की स्थापना 1985 में हुई थी, जिसका मुख्यालय मुंबई में है। होप एक्सप्रेस, महाराष्ट्र के स्वास्थ्य मंत्री राजेश टोपे के अनुसार राज्य में कैंसर की रोकथाम के लिए होप एक्सप्रेस शुरू की जाएगी। कहाँ पे? महाराष्ट्र में, ध्यान रखिएगा। उन्होंने यह घोषणा कोल्हापुर के एक निजी अस्पताल में अत्याधुनिक रेडिएशन मशीन के शुभारंभ के मौके पर की। तो अत्याधुनिक रेडिएशन मशीन मोज़ेक थ्री डी कहाँ पर स्थापित की गई? कोल्हापुर में या भारत में पहली ऐसी मशीन है। दोनों चीजें याद रखिएगा, होप एक्सप्रेस राज्य में कैंसर की रोकथाम के लिए शुरू की गई है। दूसरा, मोज़ेक थ्री डी रेडिएशन मशीन एक कोल्हापुर में स्थापित की गई है, भारत में स्थापित पहली ऐसी मशीन है। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यूएनईपी की बात करें तो 5 जून दो उन्नीस सौ बहत्तर को स्थापित संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम एक प्रमुख वैश्विक पर्यावरण प्राधिकरण है। इसका प्राथमिक कार्य वैश्विक पर्यावरण एजेंडा को निर्धारित करना, संयुक्त राष्ट्र प्रणाली के भीतर सतत विकास को बढ़ावा देना और वैश्विक पर्यावरण संरक्षण के लिए एक आधिकारिक अधिवक्ता के रूप में कार्य करना है। इसका मुख्यालय केन्या की राजधानी नैरोबी में है। प्रमुख जो रिपोर्ट्स इसके द्वारा प्रकाशित होती हैं, उत्सर्जन गैप रिपोर्ट, वैश्विक पर्यावरण outlook, invest into healthy planet report. प्रमुख अभियान इसके द्वारा जो शुरू किए गए हैं, बीट पॉल्यूशन, यूएन 75 विश्व पर्यावरण दिवस और वाइल्ड फॉर लाइफ। उत्सर्जन गैप रिपोर्ट की बात करें तो यह 2030 में अनुमानित उत्सर्जन और पेरिस समझौते के डेढ़ डिग्री सेल्सियस तथा दो डिग्री सेल्सियस लक्ष्यों के अनुरूप स्तरों के बीच के अंतर का आकलन करता है। हर वर्ष इस रिपोर्ट, यह रिपोर्ट इस अंतराल को समाप्त करने के तरीके भी सुझाती है। उत्सर्जन गैप रिपोर्ट जो कि जारी होता है यूएनईपी के द्वारा। आइए क्विज देख लेते हैं, किस संस्थान ने death penalty in India report जारी की? बहुत महत्वपूर्ण है, राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय ने। तो death penalty in India report national law university Delhi में आपराधिक कानून सुधार वकालत समूह द्वारा जारी की गई थी, जिसका नाम प्रोजेक्ट 39 ए है। पूछ सकता है प्रोजेक्ट 39 ए रिपोर्ट किससे संबंधित है, याद रखिएगा। एंटोनियो कोस्टो किस देश के प्रधानमंत्री के रूप में फिर से चुने गए हैं? तो पुर्तगाल के। भारतीय महिला हॉकी टीम ने एशिया कप 2022 में कौन सा स्थान जीता? तो ये तीसरे स्थान पर रही, चीन को हरा करके। ठीक।
2022 तक विश्व में शीर्ष इस्पात उत्पादक देश कौन सा है? तो चाइना जो है शीर्ष इस्पात उत्पादक देश है। अब भारत दूसरे नंबर का सबसे बड़ा इस्पात उत्पादन में पहुँच गया है, ये भी आपको ध्यान रखना है। भारत दूसरे स्थान पर पहुँच गया है इसमें, चीन पहले स्थान पे है। किस देश ने ह्वासोंग 12 mid range ballistic missile launch की? तो उत्तर कोरिया ने पुष्टि की है कि उसने ह्वासोंग 12 मध्यम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल दागी है। प्राकृतिक गैस प्रणाली में हाइड्रोजन के मिश्रण की भारत की अपनी तरह की पहली परियोजना गेल द्वारा देश के किस राज्य में शुरू की गई है? तो यह मध्य प्रदेश में शुरू की गई है, ध्यान रखिएगा। तो गेल इंडिया लिमिटेड ने इंदौर मध्य प्रदेश में प्राकृतिक गैस प्रणाली में हाइड्रोजन के मिश्रण की भारत की अपनी तरह की पहली परियोजना शुरू की। भारत किस वर्ष तक शुद्ध शून्य कार्बन उत्सर्जन प्राप्त करने के लिए प्रतिबद्ध है? तो 2070 तक, भारत ने 2070 तक शून्य शुद्ध शून्य कार्बन उत्सर्जन प्राप्त करने के लिए प्रतिबद्ध किया है। अक्षय ऊर्जा के साथ हाइड्रोजन का मिश्रण इस लक्ष्य को प्राप्त करने में मदद करेगा। एक बार पुनः आपको दोहराना चाहूँगा क्योंकि प्रश्न इससे संबंधित आ चुका है। शुद्ध शून्य नेट जो जीरो कार्बन उत्सर्जन है, उसका अर्थ यह नहीं है कि कार्बन का जीरो उत्सर्जन होगा, नहीं, इसका मतलब यह है कि जितना कार्बन उत्सर्जन होगा अतिरिक्त कार्बन, देखिए कार्बन की एक निश्चित मात्रा आवश्यक है जीवित रहने के लिए, वातावरण पर्यावरण को सुरक्षित रखने के लिए, जलवायु के लिए कार्बन की एक निश्चित मात्रा आवश्यक है। लेकिन उस निश्चित मात्रा से अधिक जो कार्बन उत्सर्जित होगा वो नुकसानदेह होता है, ग्लोबल वार्मिंग का कारण बनता है। तो इसी जो अतिरिक्त उत्सर्जन है इसको नेगलेक्ट करने के लिए हम पर्यावरण संरक्षण करेंगे, कुछ ऐसी विधियाँ अपनाएँगे जो इस कार्बन को क्या करें, सोख लें, इस कार्बन का क्या कर रहे हैं, अवशोषण कर लें, यूज कर लें। इसके लिए हम वृक्ष लगा सकते हैं। वृक्ष क्या करते हैं, कार्बन को यूज करते हैं भोजन में, इस तरह से एब्जॉर्ब करते हैं कार्बन को। तो इस तरह की पद्धतियाँ अपना करके और कम से कम ऐसी चीजें अपना कर जिसमें कार्बन का उत्सर्जन नगण्य हो या न हो या कम से कम हो, ऐसा करके हम जो कार्बन की एक उचित मात्रा है उसी को बनाए रखें, बाकी जो मात्रा अतिरिक्त है उसको शून्य कर दें, उसको नेग्लेक्ट करने के जो उपाय हैं उनके माध्यम से। इसी को कहेंगे शुद्ध शून्य कार्बन उत्सर्जन। ऐसा नहीं कि शून्य कार्बन उत्सर्जन हो, उत्सर्जन तो नहीं रोका जा सकता है, लेकिन उसके प्रभाव को जीरो किया जा सकता है। आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 का केंद्रीय विषय क्या है? तो केंद्रीय विषय क्या है? चुस्त दृष्टिकोण, एजिल अप्रोच, आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 का।
किस संगठन और गोवा शिपयार्ड लिमिटेड ने रूफटॉप सौर ऊर्जा परियोजनाओं के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? तो ये इरेडा ने। तो Indian renewable energy development agency limited ने रूफटॉप सोलर पावर प्रोजेक्ट स्थापित करने के लिए अपनी तकनीकी वित्तीय विशेषज्ञता प्रदान करने के लिए गोवा शिपयार्ड लिमिटेड के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। एनपीसीआई ने किस महीने को यूपीआई सुरक्षा और जागरूकता माह के रूप में मनाने की घोषणा की है? मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है तो फरवरी माह को, ठीक है। तो यूपीआई पासकी तंत्र एक से सात फरवरी को यूपीआई सुरक्षा जागरूकता सप्ताह के रूप में, पूरे फरवरी को यूपीआई सुरक्षा और जागरूकता माह के रूप में मनाएगा। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है। बाकी आज के लिए इतना ही। आप हमारे UPPCS प्रीलिम्स मुख्य परीक्षा फाउंडेशन और वैकल्पिक विषय के पूरे कोर्स से, टेलीग्राम कोर्स से जुड़ने के लिए व्हाट्सअप कर सकते हैं nine four five three double seven five zero three nine. UPPCS की शानदार टेस्ट सीरीज आपके लिए उपलब्ध है, उससे भी जुड़ने के लिए संपर्क इस नंबर पे कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।